नमस्कार, जय श्री कृष्ण। मैं Rakesh Pathak आपका Shivani Astro channel में बहुत बहुत स्वागत करता हूँ और आशा करता हूँ कि जो मैंने ज्योतिष ज्ञान की सीरीज चलाई है वो आपको बहुत अच्छी लग रही होगी और उसको पूरे पार्ट्स अगर आप देखेंगे तो आप एक अच्छे ज्योतिष बन सकेंगे, ऐसा मेरा मानना है। आज हम लोग दशा के ऊपर चल रहे थे कि डिफरेंट ग्रहों की जो अंतर्दशा होती है या दशा होती है वो कैसा फल देती है। ये मैंने आपको काफी क्लियर कर दिया है और मैंने आपको ये भी बताया है कि किसी भी ग्रह की महादशा इंसान की प्रकृति को चेंज करती है और अंतर्दशा उस ग्रह के फल को देती है। ये आपको ध्यान रखना है कि फल देने वाली अंतर्दशा होती है या प्रत्यंतर दशा होती है और महादशा केवल इंसान की प्रकृति को चेंज करती है। ये चीज अगर हम ध्यान रखेंगे तो हम आसानी से परीक्षण कर पाएंगे। आज हम चलेंगे आगे। आगे जो हमने बात की है वो राहु की बात की है। राहु के बारे में मैं आपको थोड़ा सा बताना चाहता हूं। इसके बारे में कहा है कि राहु जैसे ग्रह के साथ बैठता है उसके गुण दोष ग्रहण करके उसी ग्रह का प्रभाव दिखाता है। यानी राहु अगर बृहस्पति के साथ बैठेगा तो बृहस्पति की तरह व्यवहार करेगा, राहु अगर शुक्र के साथ बैठेगा तो शुक्र की तरह व्यवहार करेगा, शनि के साथ बैठेगा तो शनि की तरह व्यवहार करेगा। अब जो ये कुंडली आप देख रहे हैं इसमें राहु शुक्र के साथ बैठा है, तो राहु जो है वो शुक्र के समान व्यवहार करेगा, इसलिए शुक्र के जो भी गुण दोष हैं वो राहु भी करेगा। क्योंकि राहु क्या है, राहु केतु क्या है? राहु केतु तो केवल एक धुआं मात्र है, एक मैथमेटिकल पॉइंट है। कहते हैं ये धुआं है, स्मोक स्मोक प्लेनेट्स हैं। जिस भी भाव में बैठते हैं या जिस भी बर्तन में इनको रखा जाता है उस बर्तन की शेप धारण कर लेते हैं। तो राहु को अगर आपने शुक्र के साथ रख दिया तो वो शुक्र का गुण लेने की कोशिश करेंगे, यानी शुक्र के गुण जो हैं, चाहे वो अशुभ गुण हो चाहे शुभ गुण हो, उसको लेने की पूरी कोशिश वो करेंगे और उस तरीके से वो रिजल्ट करने की कोशिश करेंगे। अब इसमें एक चीज और बताई है कि साहब जो ग्रह राहु के साथ बैठता है वह ग्रह चाहे कितना ही शुभ क्यों ना हो, दशा के अंत में कष्टकारक होता है। अब शुक्र राहु के साथ बैठा है तो शुक्र भी दूषित हो जाता है, क्योंकि राहु सर्प है, कहते हैं कि शुक्र भी दूषित हो जाता है और शुक्र भी अपनी दशा में फल अच्छे नहीं करता क्योंकि वो राहु के साथ बैठा हुआ है। तो ये चीज आपको ध्यान देनी है, राहु किसी ग्रह के साथ बैठा हो तो उसके फल कैसे मिलते हैं। दूसरा पॉइंट है, कोण का स्वामी यदि केंद्र में हो, कोण मीन्स त्रिकोण का स्वामी, जो हमारे एक पांच नौ भाव हैं, त्रिकोण का स्वामी अगर केंद्र में हो और केंद्र का स्वामी त्रिकोण में हो, केंद्र कौन सा है हमारा? एक चार सात दस, पांच नौ त्रिकोण हमारे हैं। तो कोण का स्वामी यदि केंद्र में हो और केंद्र का स्वामी त्रिकोण में हो तो वो दोनों ही योग देने वाले होते हैं। इनमें से एक की दशा हो और दूसरे की अंतरदशा हो तो बहुत शुभ फल मिलते हैं, उपकार करते हैं ये। आप ये ध्यान रखिएगा। यानी त्रिकोण का स्वामी मान लिया शनि त्रिकोण का स्वामी है और वो केंद्र में बैठा हुआ है, और एक केंद्र का स्वामी मंगल है, वो आपका त्रिकोण में बैठा हुआ है, पाँच या नौ में किसी में भी बैठा हुआ है। तो उन दोनों की जब दशा आएगी, अंतरदशा आएगी आपस में, शनि में मंगल की होगी या मंगल में शनि की होगी, तो बहुत अच्छे फल मिलेंगे, क्योंकि दूसरे को ये दूसरे को योग प्रदान करते हैं, ये एक तरह से राजयोग बन जाता है ये। तो ये ध्यान रखिए कि त्रिकोण का स्वामी केंद्र में हो या केंद्र का स्वामी त्रिकोण में हो, तो दोनों की दशा अंतरदशा बहुत अच्छी होती है और शुभ फल प्रदान करने वाली होती है। उसके बाद क्या कहा है, उसके बाद भी बड़ी अच्छी बात कही है श्लोक के अंदर। उस श्लोक के अनुसार यह है कि केंद्र और त्रिकोण के स्वामी चाहे स्वयं दोष युक्त क्यों ना हो, परस्पर संबंध से बली होने पर योग कारक होते हैं। इसका क्या मतलब है? इसका मतलब यह है कि सपोज कीजिए कि आपकी मेष लगन की कुंडली है और मेष लगन की कुंडली में आपके दसवां और ग्यारहवां भाव शनि का होता है। तो शनि दसवें भाव का स्वामी हुआ, एक केंद्र का स्वामी हुआ और ग्यारहवें भाव का स्वामी हुआ। ग्यारहवें भाव को हम लोग शुभ नहीं मानते, तीन छह ग्यारह भाव को हम शुभ नहीं मानते। तो हम कहेंगे कि भाई दोषयुक्त केंद्रपति हुआ वो, क्योंकि उसमें दोष आ गया। केंद्रपति तो वह है, दसवें भाव का स्वामी है, लेकिन ग्यारहवें भाव के स्वामी होने से उसमें दोष आ गया। तो हमने कहा कि वो दोषयुक्त केंद्रपति हुआ। इसी प्रकार से अगर हम देखें कि सिंह लगन में बृहस्पति पंचम के साथ साथ अष्टम का स्वामी भी होता है। बृहस्पति की मूल त्रिकोण राशि नौ नंबर पड़ती है पंचम भाव में, बारह नंबर राशि पड़ती है अष्टम भाव में। तो बृहस्पति जो है सिंह लगन में पंचम के साथ साथ अष्टम का स्वामी भी होता है। तो हम इसे कहते हैं कि ये भी दोषयुक्त त्रिकोणपति हो गया। तो अगर दोषयुक्त केंद्र हो और दोषयुक्त त्रिकोणपति हो, दोषयुक्त केंद्रपति हो और दोषयुक्त त्रिकोणपति हो, अगर उनमें परस्पर संबंध हो जाए, यानी वो साथ बैठ जाएँ या एक दूसरे को देखें, तो वो बली हो जाते हैं और योग कारक हो जाते हैं। ये हमें ध्यान रखने वाली बात है कि केंद्र और त्रिकोण के स्वामी चाहे दोषयुक्त भी क्यों ना हो, परस्पर संबंध होने से बली हो जाते हैं और योग कारक हो जाते हैं। जैसे मैंने आपको एग्जाम्पल दिया कि मेष लगन में शनि जो है दोषयुक्त केंद्रपति हुआ, क्योंकि उसके पास दसम भाव है और ग्यारहवां भाव है। और सिंह लगन में बृहस्पति पंचम के साथ अष्टम भाव का स्वामी हुआ तो वो दोषयुक्त त्रिकोणपति हुआ। तो इन दोनों का संबंध अगर बनेगा तो वो अच्छा फल करेगा।
तो ये चीज भी आपको ध्यान देनी है कि वो केंद्रपति दोषयुक्त है या त्रिकोणपति दोषयुक्त है, दोनों में संबंध है या नहीं है। संबंध वही चार प्रकार के होते हैं, वो तो आप जानते ही हैं, मैं पीछे भी बता चुका हूं आपको, नहीं देखा हो तो आप देख लीजिए। आमने सामने से देखें, साथ बैठ जाएं, ये भी एक संबंध संबंध है। क्षेत्र परिवर्तन संबंध है, एक दूसरे के भाव में दूसरा पहले के भाव में बैठ जाए तो वो भी एक संबंध होता है। तो इस तरीके से संबंध होते हैं। अब कहते हैं पारा मैत्रेय जी, मैत्रेय जी कहते हैं कि ये भी बहुत आवश्यक है, यदि केंद्र और त्रिकोण का स्वामी हो, कोई भी ग्रह केंद्र का स्वामी भी है, त्रिकोण का स्वामी भी है, यानी उसके पास दो राशि जो उसकी हैं, एक केंद्र में बैठती है चौथे सातवें दसवें भाव में, एक त्रिकोण में बैठती है पहले पांचवें या नौवें भाव में, या यूं कहिए कि पहले चौथे सातवें दसवें की राशि है और पांचवें नौवें भाव में एक राशि है, तो वह जो ग्रह होता है वो पूर्ण योगकारी ग्रह हो जाता है। अब जैसे कर्क और सिंह लगन में आप देखें, सिंह लगन वालों के लिए मंगल केंद्र का स्वामी भी बनता है, त्रिकोण का स्वामी भी बनता है। वृषभ राशि वालों के लिए शनि केंद्र का स्वामी भी बनता है, त्रिकोण का स्वामी भी बनता है। तुला लगन वालों के लिए शनि केंद्र का स्वामी भी बनता है, त्रिकोण का स्वामी भी बनता है। तो ऐसा ग्रह जो होता है वो अपनी अंतर्दशा में भाग्य को उदय करता है। जो ग्रह आपकी कुंडली में पूर्ण योगकारी हो, यानी जो ग्रह आपकी कुंडली में केंद्र का स्वामी भी हो और त्रिकोण का स्वामी भी हो, वो ग्रह पूर्ण योगकारी ग्रह कहलाता है और उसकी अंतर्दशा बहुत शानदार होती है, भाग्य उदय करने वाली होती है। तो ये आपको बताया। दूसरा आपको यही बताया कि केंद्र का स्वामी और त्रिकोण का स्वामी अगर संबंध हो जाए, केंद्र के स्वामी में और त्रिकोण के स्वामी में अगर संबंध हो जाए, कोई भी कुंडली आप ले लीजिए, अगर उसमें केंद्र का स्वामी और त्रिकोण का स्वामी, जैसे मेष लगन की कुंडली आप ले लीजिए, तो मेष लगन में चार नंबर राशि तो आपकी पड़ेगी चौथे भाव में, तो उसका स्वामी कौन हुआ? चंद्रमा। तो केंद्र का स्वामी हुआ चंद्रमा। पांच नंबर राशि पड़ेगी आपकी पांचवें भाव में, उसका स्वामी कौन हुआ? सिंह, सूर्य। यानी केंद्रपति हुआ चंद्रमा और कोणपति हुआ सूर्य। अब ये दोनों अगर संबंध हो इनमें, सूर्य चंद्रमा, वैसे तो कहेंगे कि अमावस्या दोष आ गया, सूर्य चंद्रमा साथ बैठे हैं या सूर्य चंद्रमा से एक दूसरे को देख रहे हैं तो प्रॉब्लम हो गई, लेकिन दोनों बैठे हों, दोनों में संबंध बन जाए, या सूर्य चंद्रमा की राशि में आ जाए या चंद्रमा सूर्य की राशि में आ जाए, तो ऐसे में एक ग्रह की महादशा हो दूसरे ग्रह की अंतर्दशा हो तो वो शुभ फल देने वाली होती है। ये ध्यान रखिए, बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है ये वाला, कि केंद्रपति और कोणपति का संबंध अगर हो, केंद्र के स्वामी का और त्रिकोण के स्वामी का अगर संबंध है, यानी वो साथ बैठे हैं, एक दूसरे को देख रहे हैं या एक दूसरे की राशि में अवेलेबल हैं, तो ऐसे में एक की महादशा में दूसरे की अंतर्दशा बहुत अच्छी जाती है और भाग्य उदय करने वाली होती है।
ये हमें समझना चाहिए। तो ये पॉइंट जो है उसी से संबंधित है जो उसमें कहा है। एक चीज और इंपॉर्टेंट, बहुत इंपॉर्टेंट है कि राहु और केतु के बारे में बड़ी गलत अवधारणा है कि सब वो अंगारक योग बना देते हैं या मंगल के साथ बैठे तो गुरु के साथ बैठे तो राहु गुरु चंडाल दोष बना देते हैं। लेकिन एक चीज आपको ध्यान देनी चाहिए, वो ध्यान क्या देना है आपको, वो ध्यान ये देना है कि राहु आपका अगर त्रिकोण में बैठा हो, राहु केतु यदि त्रिकोण में बैठे हों, यानी पांचवें नवे भाव में बैठे हों और केंद्र के स्वामी के साथ संबंध करते हों, राहु केतु त्रिकोण में बैठे हों और केंद्र के स्वामी से संबंध करते हों, तो वो राजयोग कारक होते हैं। इसी प्रकार से राहु केतु केंद्र में बैठे हों और त्रिकोण का स्वामी उनके साथ आके बैठ जाए तो वो भी राजयोग कारक होता है। ऐसा हो सकता है कि गुरु और राहु एक साथ बैठे हों और गुरु केंद्र का स्वामी हो और राहु त्रिकोण में बैठा हो, तो वो गुरु चंडाल दोष नहीं, वो आपका राजयोग बन जाता है। ऐसे में राहु में गुरु की दशा या गुरु में राहु की दशा बहुत शुभ कारक होती है, भाग्य उदय करने वाली होती है। तो आपको ये पॉइंट्स भी ध्यान रखने बहुत जरूरी हैं। आगे मैं आपको और भी पॉइंट्स बताऊंगा अंतरदशा दशा के, जो बहुत इंपॉर्टेंट है और जो प्रेडिक्शन करने में इस्तेमाल होते हैं। इसके अलावा मैं सूचना देना चाहता हूं कि हम लोग एक बैच स्टार्ट करने जा रहे हैं astrology का। जो लोग भी इंटरेस्टेड हों एडवांस astrology का, वो ज्वाइन कर सकते हैं दिए गए नंबर पर संपर्क करके। धन्यवाद। जय श्री कृष्ण।